हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Adda247 CUET चैनल के ऊपर। और आज मैं बात करने वाला हूं जिससे स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा परेशान है, वो है टाइम मैनेजमेंट। कि सर एग्जाम के 40 दिन बचे हुए हैं लेकिन हमारा टाइम मैनेजमेंट ही नहीं हो पा रहा है। हम लोग वीडियो क्लासेस को ज्यादा देखें या अपने नोट्स पे काम करें, न्यूमेरिकल को करें, या क्या चीजें हम लोग करें जिससे हमारा टाइम इफेक्टिवली भी यूज हो जाए और मैक्सिमम आउटपुट भी हम लोग निकाल पाए। तो मैं बात करने वाला हूं एक टॉपर के नजरिए से कि भैया एक टॉपर जो होता है वो क्या-क्या चीजें करता है जिससे वो एक टॉपर बनता है। वैसे ही आप सभी को अपने टाइम को मैनेज करना है और उन सारी चीजों को आज से ही इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर देना है। इतनी गारंटी दूंगा यार कि अगर आप लोगों ने उसको यूज किया तो आप लोग खुद में चेंज पा पाओगे। और आपको कमेंट सेक्शन के अंदर भी जरूर बताना है कि कैसा लगा ये वीडियो आप सभी को और क्या इससे आप लोगों को बेनिफिट हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। तो मेरी तरफ से क्या है, यह है देखिए time management tips for students. सारे स्टूडेंट्स के लिए है कि टाइम मैनेजमेंट टिप्स की कौन-कौन से टाइम कैसे आप लोगों को यूटिलाइज करना है। तो यहां पे मैंने कुछ पॉइंट्स के अंदर सारी चीजें यहां पे लिखी हुई हैं, जैसे नंबर 1 पॉइंट 2 3 4 5 6, 6 पॉइंट्स मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं, उनको हम लोगों को क्या है जानने की कोशिश करनी है। तो नंबर 1 क्या है, make a proper schedule, day, week और मंथ। इसका मतलब क्या हुआ कि देखो जितने भी टॉपर्स होते हैं या जो भी स्टूडेंट्स होते हैं वो अगर अच्छा स्कोर करना चाहते हैं एग्जाम के अंदर, उसको बहुत बेहतरीन ढंग से फोड़ना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं पहले यार देखो अभी तो तुम्हारे पास 40 दिन है, टॉपर्स लोग क्या करते हैं एक एक साल छह छह महीने का पूरे का शेड्यूल कर लेते हैं कि भैया ऐसे ऐसे मुझे काम करना है, ऐसे काम करना है, इतने दिन में ये चीज करनी है। वैसे ही आप लोगों को क्या करना है, आज से ही 40 दिन जो तुम्हारे पास बचे हैं, इस 40 दिन में पहले अप्रैल का टारगेट डिसाइड कर लो कि भैया इतना काम मुझे कंप्लीट करना है, और साथ ही पर डे का करना है, पर डे का कितना करना है, कितनी वीडियोस देखनी है, कितने न्यूमेरिकल्स लगाना है, कितना मुझे प्रैक्टिस करना है। लाइक अगर 7 से 8 घंटे अगर मैं यूज कर रहा हूं वीडियो देखने के अंदर, तो उसके बाद में मुझे क्या करना है सर, 4 घंटे कम से कम सेल्फ स्टडी करनी है, और वो कैसे करनी है, इन सभी चीजों को आप लोगों को पहले प्रॉपरली शेड्यूल बनाना है और शेड्यूल बना के उसको फॉलो करना है स्ट्रिक्टली, चाहे कुछ भी हो वो फॉलो होना चाहिए। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूं कि सर मुझे वीडियो लाइक वीडियो क्लासेस मेरे को देखनी है, तो मैंने सारी वीडियो क्लासेस देख ली, उसके बाद में मैंने 4 घंटे अपनी सेल्फ स्टडी के लिए निकाल लिया, इतने इस टाइम में मैं इतने न्यूमेरिकल लगाऊंगा, उन सारी चीजों को आप लोगों ने क्या कर लिया, लिस्टेड कर लिया। तो ये पहला पॉइंट है आप लोगों का, शेड्यूल बनाना है प्रॉपरली और उसको फॉलो करना है। सेकंड है set realistic goals. Realistic goal का मतलब क्या हुआ कि सर आज आप लोगों ने ये वीडियो देखी मेरी और देखने के बाद मैं सोचा कि अब तो गजेंद्र सर ने बोल दिया, अब तो मैं फोड़ के रख दूंगा, एक दिन में 100 सवाल लगा दूंगा, 200 सवाल लगा दूंगा। और बेटा ये क्या होता है, रियलिस्टिक नहीं होता। आप भी जानते हो यार, 100 सवाल 150 सवाल लगाना मतलब क्या हुआ, सवाल लगाने का मतलब हुआ, इसका मतलब ये है कि सर सारा टाइम आपने उसी को दिया। तो आप लोगों को क्या करना है, रियलिस्टिक गोल बनाने हैं कि सर जी मुझे हर चैप्टर के आज 30 से 40 सवाल लगाने हैं।
हर स, हर चैप्टर के, हर सब्जेक्ट के इतने इतने क्वेश्चंस मुझे लगाने हैं, तो भैया एक दिन के अंदर मुझे इतना टारगेट अचीव करना है। तो वो आप लोगों को क्या करना है, इस तरीके से अपनी रियलिस्टिक गोल्स को करना है, जिससे आप लोगों के अंदर भी मोटिवेशन आएगा। तो उससे क्या बेनिफिट होगा कि यार सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा, तो इजीली सारी चीजों को आप लोग बहुत बेहतरीन ढंग से करने लग जाओगे। थर्ड पॉइंट जो है, one task at a time, यानी कि जब भी आप लोग कोई काम कर रहे हो उस टाइम पे एक टास्क ही करना है। अगर पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ाई करनी है, ऐसा नहीं है कि सर उस मूवी के बारे में सोचने लग गए या किसी और के बारे में सोच रहे हो, किसी और चीज के बारे में चल रहा है, खाना खा रहे हो तो खाना खाते टाइम पढ़ाई के बारे में सोच रहे हो, तो ये चीज नहीं। एक टाइम पे सिर्फ एक ही काम करना है। अगर मैं पढ़ने बैठा हूं तो पढ़ना ही है, और पढ़ने के लिए कोशिश यही करना भी है भाई कि टेबल चेयर होती है ना, उसके ऊपर बैठ के आप लोगों को पढ़ना है। कंफर्ट जोन के अंदर बिल्कुल नहीं आना है कि सर जी मैं तो बेड के ऊपर ऐसे फैल के पसर के बिल्कुल पढ़ रहा हूं, वो चीज बिल्कुल नहीं करनी है। एक बिल्कुल टाइट शेड्यूल को फॉलो करना है। ये 40 दिन मैं कह रहा हूं बेटा, अगर इन चीजों को आप लोगों ने इंप्लीमेंट कर लिया ना, आपके अंदर बहुत बड़ा चेंज आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। आगे फोर्थ पॉइंट है वेकअप अर्ली, यानी कि सर सुबह जल्दी आप लोगों को उठना है। सुबह जल्दी उठ के इससे यह बेनिफिट होगा कि यार सुबह जल्दी उठोगे तो ताजी ताजी हवा आप लोगों को मिलेगी। साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सुबह जल्दी उठने के बाद में आप लोगों को जो सबसे हार्ड, जो सबसे टफ सब्जेक्ट लगता है उसको सुबह स्टार्ट कर देना है, सुबह पढ़ना है। क्यों? क्योंकि जब टफ सब्जेक्ट को आप लोग पढ़ते हो तो उसके अंदर जब आप लोग कुछ छोटी छोटी अचीवमेंट्स को पाते हो तो उसके बाद में क्या होता है, आप लोगों के अंदर एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है। अरे यार सबसे टफ सब्जेक्ट को मैंने इजिली कर लिया है। उसके बाद में पूरे दिन आप लोग कॉन्फिडेंट क्या रखोगे, महसूस करोगे। इसलिए आप लोगों को सबसे पहले उठते ही टफ सब्जेक्ट को करना है, और सुबह जल्दी उठोगे तो आप लोगों का जो टाइम रेंज है ना वो भी इंक्रीज हो जाता है। तो इसलिए आप लोगों को क्या करना है, सुबह जल्दी उठना है, ठीक है। उसके बाद में थोड़ा वर्कआउट वगैरह भी करना है, जिससे क्या हो आप लोगों की बॉडी के अंदर क्या हो, ब्लड सर्कुलेशन वगैरह अच्छे से हो सके और इजीली आप लोग फ्रेश महसूस कर सको। तो ये आप लोगों को पॉइंट अपनाना है। इसके बाद में फिफ्थ पॉइंट है एलिमिनेशन डिस्ट्रक्शंस। यार जितने भी आप लोगों को डिस्ट्रक्ट करने वाली चीजें हैं ना, उन सभी से अभी आप लोगों को थोड़ा दूर रहना है। दूर रहने का मतलब क्या हुआ, जितने भी दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, अड़ोसी पड़ोसी हैं, उनसे बिल्कुल दूरियाँ बना लेनी है इन 40-50 दिन तक। तो ये सोच लो कि भैया मुझे तो सिर्फ इतना करना है कि सर एग्जाम टाइम तक एक वो मैं बोलता हूं ना, एक साधु की तरह रहना है। एक सिंपल वर्ड में मैं जो बोलता हूं, साधु की तरह एकदम बिल्कुल पूरी कंसंट्रेशन के साथ रहना है। जो ये बाबू सोना वाले चीजें होती हैं इनसे भी दूर रहना है। थोड़ा दूर रहने का मतलब ये नहीं करा कि बिल्कुल ही खत्म कर दो, खत्म करने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूं, बिल्कुल अपने टाइम को वहां से बचाओ, वहां टाइम ज्यादा इन्वेस्ट मत करो। जैसे व्हाट्सएप पे एक मैसेज आ गया तो भैया पूरे व्हाट्सएप चेक करने लग गए, ऐसे ऐसे नहीं करना है। जैसे आप लोगों के इंस्टा पे एक मैसेज आ गया, एक रील का नोटिफिकेशन आ गया, तो भैया आधे घंटे रील ही देखी जा रही है, तो वो बिल्कुल नहीं करनी है। जितना ज्यादा यूज हो उतना टाइम आप लोगों को मोबाइल को देना, जैसे क्लासेस देख रहे हो उस टाइम पे, नहीं तो अपने मोबाइल का जब डीपीपी लगा रहे हो या कोई भी चीज को सॉल्व कर रहे हो तो उस टाइम पे मोबाइल का इंटरनेट बंद करो और उस टाइम ड्यूरेशन पे चीजों को पढ़ो, जिससे क्या हो आप लोगों का दिमाग एक जगह लगेगा और उन डिस्ट्रक्शंस जो होते हैं उनसे आप लोग बच पाओगे, ठीक है। और सिक्स पॉइंट है, अपना जो काम है उसको प्रायोरिटी के बेसिस पे करो। जैसे कि कोई भी काम आप लोगों के लिए आ गया, क्या वो अर्जेंट है, या नहीं है, इंपॉर्टेंट है या नहीं है। अगर इंपॉर्टेंट है, अर्जेंट है तो उस काम को करो, नहीं तो उसको क्या करो, थोड़ा होल्ड पे डाल दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी अपने को किस चीज पे ज्यादा फोकस करना है सर, इंपॉर्टेंट वर्क्स पे, और इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं जिनको हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते हैं उन चीजों पे आप लोगों को फोकस करने की जरूरत है। तो ये सिक्स पॉइंट्स है, अगर इन सिक्स पॉइंट्स को आप लोगों ने यूज कर लिया तो इतनी गारंटी मैं दूंगा कि आप लोगों को में बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलेगा। इसलिए आप लोगों को इनको आज से ही अपनी प्रायोरिटी के अंदर लेके आ जाना है, जिससे आप लोग चीजों को बहुत अच्छे से कर पाओ और एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस हो आपके अंदर कि सर मैं प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा हूं, ये जो सवाल आप लोगों के होते हैं ना उन सभी से क्या हो जाओ, इजीली दूर हो जाओ। समझ में आ गया? फिर आप लोगों को सिर्फ फोकस करने की जरूरत होगी और कुछ नहीं है। I hope कि ये जो चीजें मैंने बताई है इनको आप लोग इंप्लीमेंट करोगे और आप लोगों को बहुत बेनिफिट होने वाला है। कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा कि आप लोग आज से ही इंप्लीमेंट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो और कैसा लगा ये आपको मेरा विचार जो इन चीजों के बारे में है। इसके अलावा जो बच्चा चाहता है चालीस दिन के अंदर अच्छे से प्रिपरेशन को करना, धमाकेदार तरीके से करना चाहता है, हमारी टीम के साथ जुड़ना चाहता है, मेरे साथ जुड़ना चाहता है और अपनी पढ़ाई को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहता है, क्योंकि ये चालीस दिन जो है ना यही आप लोगों का डिसाइड करेगा कि किस कॉलेज के अंदर आप लोग बैठने वाले हो। तो मैं तो यही बोलूंगा कि यार मैक्सिमम एफर्ट्स को इसके अंदर पुट कर देना है कि सर सिलेक्शन से कम मुझे कुछ नहीं चाहिए, चाहे कुछ भी करना पड़े। तो इसके लिए आर्ट्स, Commerce, Science के स्ट्रीम्स के लिए हमारी टीम ने अभी आज इसकी दूसरी क्लास हुई है, प्रतिज्ञा बैच को लॉन्च किया। प्रतिज्ञा बैच अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर आप लोगों को पहले रिवीजन कराया जाएगा, चीजों को प्रैक्टिस कराया जाएगा, उसके बाद में मॉक टेस्ट भी दिए जाएंगे, डीपीपीज दी जाएंगी, जो एग्जाम के रिलेटेड चीजें हैं वो सारी चीजें आप लोगों को कराई जाएंगी और इस चालीस दिन को इतना फुल्ली आप लोगों का यूटिलाइज किया जाएगा कि आप लोग अच्छा स्कोर कर पाओ, सिलेक्शन ले पाओ एक अच्छी जानी मानी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के अंदर। I hope कि सारी चीजें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। ये नीचे दिया गया कोड है वाई फोर एट फाइव, इसको लगा के आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट मिलने वाला है, तो इसको लगाइएगा जिससे आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट मिल पाए वाई फोर एट फाइव। अब कैसे आप लोगों को कोर्स के अंदर एनरोल करना है तो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो बेटा देखिए, कोर्स में एनरोल करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को गूगल पे जाना है। जैसे ही आप लोग गूगल पे जाओगे तो गूगल पे जाने के बाद में आप लोगों को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन टाइप करना है और देन पहले लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग पहले लिंक पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ऑल कोर्सेज हैं, इस ऑल कोर्सेज पे आप लोगों को क्लिक करना है, then under grade entrance exam पे जाना है, यहाँ पे CUET पे जाना है। अब देखो Science, Commerce, आर्ट्स जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी यहाँ पे बैचेस लॉन्च कर दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों के Science के हैं तो Science पे क्लिक करिएगा, Commerce के हैं तो Commerce पे, आर्ट्स के हैं तो आर्ट्स पे क्लिक करिएगा, और हिंदी मीडियम के हैं तो हिंदी पे, इंग्लिश जीटी लेना चाहते हो स्पेशली तो उस पर क्लिक करिएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग Science के स्टूडेंट हो तो Science पे क्लिक किया, Science पे क्लिक करोगे तो यहां पे देखिए ये लेटेस्ट बैच है प्रतिज्ञा, इस प्रतिज्ञा पे आप लोगों को क्लिक करना है और प्रतिज्ञा पे जैसे ही आप लोग आओगे बेटा तो यहां पे आप लोगों को क्या करना है, बाय NOW पे आना है। बाय NOW पे आओगे तो यहां पे एक कूपन कोड अप्लाई करना है जो मैंने आप लोगों को अभी बताया वो है Y four eight five. Y four eight five आप लोगों को अप्लाई करना है। जैसे ही आप लोग अप्लाई करोगे तो इस पे आप लोगों को इस कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। कैसे देखिए यहां पे ऑलरेडी एक कोड दिया गया है, इसको अप्लाई करोगे तो आपको कोर्स कितने का पड़ने वाला है। देखिए मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, समझिएगा भैया, इसलिए मैं चाहता हूं आपका नुकसान ना हो। ये कितने का कोर्स पड़ रहा है अभी, तीन हजार का, लेकिन जो आपको मैंने कोड बताया वाई फोर एट फाइव, जैसे ही इसको अप्लाई करोगे तो ये कोर्स डायरेक्ट अट्ठाईस सौ का आप लोगों को पड़ने वाला है, यानी कि वाई फोर एट फाइव।
बहुत इंपॉर्टेंट कोड है आप लोगों के लिए, Y485, इसको लगाइए और अट्ठाईस सौ उन्यासी पॉइंट बीस रुपए में इसमें एनरोल करिए और अपनी तैयारी को धमाकेदार तरीके से आगे बढ़ा दीजिए, क्योंकि सिलेक्शन से कम अब कुछ भी नहीं चाहिए मेरे भाई। बस ये दिमाग में बिठा लीजिए, चाहे साम दाम दंड भेद जो भी लगाना पड़े ना, वो सब कुछ लगा देना है टॉप कॉलेज में जाने के लिए, बस इतना सा दिमाग में बिठा लीजिए। इसके अलावा मान लीजिए आप लोग Commerce के स्टूडेंट हैं मेरे भाई, तो आप लोगों को क्या करना है, यहां से Commerce सेलेक्ट करना है, तो Commerce पे क्लिक करना है। Commerce के लिए देखो ये रहा प्रतिज्ञा बैच, इस पे क्लिक करना है और देन आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे बाय नाउ पे आना है, बाय नाउ पे वापस सेम कूपन कोड लगाना है जो है Y485। Y485 लगाओगे तो ये सेम आप लोगों को इतने में ही मिलने वाला है। तो जितना भी कोई English जीटी लेना चाहता है या जो भी लेना चाहता है लीजिए बेटा, और Y485 कोड लगाइएगा। Y485 लगाते ही आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट इसके ऊपर मिलने वाला है, राइट मेरे भाई। तो कोड क्या है आप लोगों को मैं बता भी देता हूं, कोड एक बार लिखे, वो है Y485, Y485 कोड लगाइए और अपनी लाइफ को आगे बढ़ाइए और एक धमाकेदार तरीके से तैयारी की तरफ आगे बढ़ जाइए। आई होप कि सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेके मैं आप लोगों के सामने आता रहूंगा। अगर मेरे इतने एफर्ट से अगर आप लोगों की लाइफ के अंदर थोड़ा भी चेंज आता है तो मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझूंगा। ठीक है बेटा, तो thank you so much and bye bye to all. Comment section के अंदर जरूर बताइएगा और अपने जितने दोस्त फ्रेंड है सभी को इसको शेयर कीजिएगा। Thank you and bye bye to all.